पहलवानों की सड़क पर आंदोलन बंद करने के एलान के बाद बीजेपी सांसत ब्रिजबूशन सरंसींग की प्रतिक्रिया आई है ब्रिजबूशन सरंसींग ने कहा कि अदालत अपना काम करेगी और जो करेगी ठीक करेगी उन्होंने कहा मेरा कोई प्लान नहीं है मुझे कोई टिपड़ी नहीं करनी है अब प्रकरण अदालत में है एक दिन पहले ब्रिजबूशन सरंसींग के खिलाफ आंदोलन कर रहे पहलवानों ने कहा तक कि अब ये लड़ाई सड़क की जगा अदालत में लड़ी जाएगी पहलवानों के अंदोलन का नेत्रित्व कर रही साक्षी मलिक और विनेश फॉगाट ने टूइट कर इस बारे में जानकारी दी थी दरसल अपने दर्शिकों को बता दें कि साल 2024 के लोग सभा चुनाम से पहले महिला पहलवानों का और ब्रिजबूशन सरंसींग का मुद्धा लगातार चर्चाओं में बना हुआ है ऐसे में देखा जा रहा है कि ना ही महिला पहलवान पीछे हटने कले तायार है और ना ही ब्रिजबूशन सरंसींग माफिह मांगने कले हाला कि ब्रिजभूशन सरन सिंग ये कह चुके हैं कि अगर उन्होंने गलत किया है तो उन्हें फांसी की सजा दी जाए उन्हें फांसी पर लटका दिया जाए लेकिन अगर वो निर्दोस हैं तो जो लोग दोशी हैं उनके खिलाफ काम किया जाए दरसल अपने दर्शकों को बता दें कि जिस तरीके से चुनाबों से पहले महिला पहलवानों का मुद्दा और ब्रिजभूशन सरन सिंग के मुद्दे को ध्यान में रखते वे विपक शौरदेश की जनता इस मुद्दे पर नजर बनाय हुई है और महिला पहलवानों के अथन में दिख रही है इससे सरकार की मुद्दे और बढ़ गई है बाने वाले वक्त में देखना होगा कि क्या ब्रिजभूशन शरन सिंग को पार्टी से बाहर का रास्त दिखाये जाएगा या फिर कोई और कदम सरकार उठाएगी SP9 Newsroom की रेपोर्ट